देपालपूर राम पंचाय चुनाओं की फार्म उठाने की तारिक पूर्ण होते ही नगर निकाय चुनाओं में राजिदिक दल मेदान में उतरा हैं इसी कड़ी में आज देपालपूर में इंदोर और इस्तीर जग्दीश पटेल वेरहाऊस पर इस्थानी विधायक विशाल जग्दीश पटेल द्वारा गोतमपूरा बेटमा हातो देपालपूर नगर पंचायतों के संभावित पार्शदों के वंपरमुक कार्यकरताओं के बिठक बुलाए गई जिसमें इस प्रश्ट रूप से विधायक विशाल पटेल ने कार्यकरताओं से कहा कि पार्टी जिस कार्यकरताओं को पार्शद के टिकेट दे रही है उसकी मद्धित करना है देपालपूर से राजयन सुर्योंसी की रिपोर्ट क्या करना चाहिए एक माहूल बहुत अच्छा लग रहा है हर एक विक्ति खुशाल है कि कही न कहीं वापस एक लंबे अर्शे के बाद चुना हो रहा है जो उनका मोलिक अधिकार था कहीं न कहीं राजयनितिक बली चड़री थी आम जनता सविधान में लिखा है कि पांच वर्षों में चुना होना चीए लेकिन सरकार की मनमानी के चलते हैं उनके आच्रण के चलते हैं उन्होंने जो वादा किलाफी करी वो आम जनता को फेस नहीं कर पा रहे थे इस खारण से लंबा समय हो गया चुना हो रहे हैं हर एक विक्ति क से वाड़ वाइस और पुरा नगर पंचायत के हर एक सभी चारों नगर पंचायतों को जब बुलाया कहीं ने कहीं बहुत सारे चीजे सामने आई आज मीडिया के माद्यम से ही मुझे पता लगा कि कल जब कल और परसु में जब वीजे बी के कुछ पतादी कारी नगर में सर्वे कर रहा था इसी देपालपूर के अंदर तो कुछ वाड़ तो ऐसे थे कि जहां उनके पास केंडिड़ तर नहीं थे एक तरब तो कहते हैं कि विश्व की सबसे बड़ी पार्टी हो गई हमारी और एक तरब वाड़ के अंदर पार्शाद ने मिला यह दुर्भा के पूर्ण है और आते हुए समय में जो जोश और खरोश हमारे सभी कांग्रेस के कारी करताओं में दिख रहा है हमें पूर एक होकर लड़ना सब मिल जूल कर लड़ना क्योंकि 15 वर्ष हो चुके हैं कई ना कई जनता ने तो सरकार बना दिख पेशों से टिकी हुई सरकार धन बल पर टिकी हुई सरकार ज्यादा दिखने वाली नहीं है आज एक नाय किर्तिमान स्थाबित होका हम सब एक जुड़ होकर लड़ेंगे और यही मेसेज विधान सबमी जाएगा आज हम यह सभी फाइनल जीतेंगे मगनिश्यत परबर हम फाइनल भी जीतेंगे धन्यवाद हेलो फ्रेंग्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल स्थे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें